हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो चनल टे टाइम सेबर मैं कृष्ण सिंग फ्रेंड्स आज का जो वीडियो है वह है पॉलिन पिस्टिल इंट्रेक्शन यह वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग भी है बहुत इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि कैसे मेल और फिमल पार्ट एक दूस प्रोसेस कैसे होती है जासल पॉलेंड हमने जितने भी चीज़े पड़ी वह फटलाइजेशन से पहले चीज़े पड़ी एजेंट्स के बारें पढ़ी सारी चीजों के बारें पड़ा अब हम रुको पढ़ना है कि आप पोलेंड जब स्टिग्मा फो फॉल कर जाता है तब नोटिफिकेशन बेल प्रेस कर लिजे ताकि आपको मेरे फ्यूचर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे मिना समय का है चले शुरू करते हैं एक चीज़े कॉमन है कि अगर पॉलेंग ग्रेंड अगर पिस्टिल यानि स्टिग्मा पो फॉल करता है तो वह एक्सेप्ट तभी करेगा स्टिं मेर मेल फॉल कि जया उसेप्ट करने की प्रोसेश हमेसा स्टिउस यानि जीन सेम होनी चाहिए अगर वह रहले ज Yay्सेप्ट करने का प्रोसेश सेली सेम है या नहीं है तो reject करने का process यही हो सकता है कि वो species same ना हो, अगर species same हुआ, तो कैसे एक दुसरे में mutual understanding होती है, आएए समझते हैं, अगर माल लेते हैं, कि अगर species दोनों की same है, pollen भी सही है, और pistil भी उनने दोनों का species same है, तब क्या होगा, जैसे ही वो stigma पो fall करेगा, यह stigma secretion करेगा, क्या करे एक sugar और एक water, यानि water और sugar बहुती amount में उसे क्या करेगा, उसे secret करेगा, secret करने के बाद यह जो pollen होगा, यानि pollen grain absorb करेगा, absorb करके, अपने cytoplasm की space को बढ़ाएगा, और nutritive material का काम करेगा, यह किस रूप में काम करेगा, nutritive के रूप में काम करेगा, तक कि वो अपने size को increase करक अच्छी तरह से ready हो जाए, किस चीक करने के लिए, pollen tube का formation करने के लिए, और आपको यह दिख रहा है, कि इसके पास three germs spores, एंजियो स्पर्म से mainly जो होगा, वो उनके पास three germs spores पाए जाएंगे, और यह बाहर की layer है, जो enzyme और अंदर के in time, आए समझते हैं, आगे क्या होगा, अगर वो pollen tube का formation करेगा, कहां से, वो jam tube से करेगा, pollen tube का formation, अगर वो एक push से एक ही pollen tube का formation कर रहा है, मैं लिए एक ही pollen tube success होता है, जो pollen grain में से nucleus को ले जाका fertilization के लिए run करता है, लेकिन अगर वो धेर सारे pollen tube, यानि देख रहा है, आपको एक दो तीन जम पोल है, तो ज़रूरी ज़री ने कि एक ही, वो jam support से pollen tube का formation हो, यह भी हो सकता है, कि वो तीनो तरफ से pollen tube का formation करे, अब इमर्ज करके style के तरफ जाए, तो अगर एक किया, तो mono siphons कहेंगे, अगर धेर सारे pollen tube का formation किया, तो उसे हम poly siphons कहेंगे, ठीक है, अब pollen tube के बारे में आ गया, तो pollen tube से style दो तरीके के हो सकती है, एक hollow हो सकती है, और solid हो सकती है, इसका कहने का मतलब कैसे हुए, growth of pollen tube, hollow में होता है, कैसा, और solid में कैसा होता है, आइए समस्सक्री fast, ओ अगर यह hollow दीखा, ज है यह style की algae हो है, मैं लिखंगता हूँ style, आप समस्तियह कि hollow कैसा दिखता है, आपको यह दीख रहा है, अगर य कि यह खोलो दिखा, इसका मतलब कि यह जो cells है, वो एकडम lining पर होगи, और भीश में खाली होगा, खाली होगा, तो हम सबी जानते है कि pollen tube का formation होता है, तो उसमें 2 cells formation होती है, एक होता है, मैं आपका लिख देता हूं, यहार एक ट्यूब का फोर्मीशन करता है इसमें 2 तरीके के होंगी यह तो कूं कर रहा है तो mentis यानि जीसे ट्यूब का फोर्मीशन चाह रहा तो बीस्टीव से चलती है और पीछे तरफ जर्मutarate करता है जिसे हम कहते हैं माइटोटिक डिविजन करके हम सभी जानते हैं कि पॉलिंग ओवरल एंड नमबर कंटेंड करता है तो यह भी सब क्या होंगे एंड नमबर ही कंटेंड करेंगे और यह दो मेल गैमेट के नमबर के सब्सक्राइब करते हैं जिसे हम उवर एंडे टूसेल स्टेज़ भी कहते हैं तो आसाने से इसमें देख से सल जाता है लकिन से सॉलीड मीन होता है आई जानते हैं कैसे अगर यह सॉलीड हुआ इसका मतलब यह हुआ की जो स्टाइल है स्टिग्मा के जो नीचे की इनर वालस है वो क्या होंगे पूरी कमट्एक्ट टिशूस काएंगे और अबर और यह सॉलिड स्टाइल है यानि पूरे तर से कॉम्पेक्ट भरा हुआ है से तो क्या होगा कि यह जो पॉलें ट्यूब जा रहा है वो प्रेशर के साथ जाएगा यह भी से इसमें प्रेशर लगाएगी यह भी प्रेशर लगाईगी यह दबाए पॉलेंट ट्यूब में एक लुईख लग लग जाता है क्या होता है यहूं ऐसा का लिझा रग को कंपनां सल्बेशtu न क्या ब्रेशर के म Defense करिए यह इसमाज़िए तो यह आपका पॉलेंट ट्यूब हो गया और यह चाह अन्योग यह लगए तो हम्ते मियंए घ्थ क्यू स अगर मैं इसको बड़ा कर दूंग आपको दिखाऊं तो ये आपको अगर जा रहा है ओपरी के तरफ तो जैसे जैसे जाएगा यहां पर लगा फिर केलैस्ट प्लग लगा फिर के लर्स प्लग लगा ताकि वो धिरी धिरे उसको नीचे के तरफ पुष्ण करता रहा ताकि वह उपर ना सब्फ आंकि ऐसा नहीं है कि एक He क्या करता रहेगा कि वह नीचे के तरफ जाता रहे इसी करते हुए तो मैंने बता दिया कि पोलेंट पिस्टिल इंट्रेक्शन कैसे होता है किसी का सेक्रेशन करता है और कैसे जर्मिनेट करकर पोलेंट का करते हुए कैसे इस्टाइल की तरफ जाता है तो आई होप आपको समझ में आया हुआ कि पॉलेंट पेस्टिल इंट्रेक्शन कैसे होता है वीडियो पसंद देता है वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए अपर दोस्तों के साथ कोश्ट रजिस्टन हो तो कमेंट बाक्स मे